Surdas और Tulasidas की भक्ति भावना की तुलनात्मक विवेचन। Surdas और Tulasidas हिंदी के गौरवशाली कवि हैं। दोनों का संबंध Bhaktikaal से है। Surdas कृष्ण भक्ति शाखा के सिरमौर कवि है और Tulasidas राम भक्ति शाखा के सर्वश्रेष्ठ कवि है। दोनों की भक्ति भावना में कुछ साम्य है तो कुछ वैषम्य भी है। पहला, Tulasidas ने जहां भक्ति के संबंध में अपने विचार प्रकट किए हैं, वहां Surdas ने ऐसा कोई प्रयास नहीं किया है। इन्होंने अपनी गुरु वल्लभाचार्य के भक्ति सिद्धांत के अनुसार काव्य सर्जना की है। दूसरा, Tulasidas और Surdas के इष्ट देवों में अंतर यह है कि तुलसी के राम का स्वरूप मर्यादा पुरुषोत्तम का है, परंतु सूर के कृष्ण मर्यादा पुरुषोत्तम के साथ रसेश्वर स्वरूप भी है। तीसरा, Tulasidas ने अपने काव्य में अर्थ, जिज्ञासु, अर्थार्थी और ज्ञानी चारों प्रकार के भक्तों का वर्णन किया है, परंतु सूर के काव्य में अर्थार्थी भक्त का वर्णन नहीं है। जिज्ञासु का उदाहरण गोपियों के प्रसंग में थोड़ा सा बहुत है, परंतु वह भी प्रेम पर्यवसित है। चौथा, Surdas तथा Tulasidas दोनों के ही काव्य में नवधा भक्ति आसक्तियों तथा भक्ति के पांच विशिष्ट भावों का वर्णन मिलता है। Tulasidas में जहां दास्य भक्ति की प्रधानता है, वहीं Surdas में प्रेम भक्ति की प्रधानता है। पांचवा, Tulasidas ने भक्त के लिए राम कृपा, मध्यस्थ कृपा, गुरु कृपा, संत कृपा, देव कृपा, द्विज कृपा, छह कृपाओं के सहयोग को स्वीकार करते हुए सभी का काव्य वर्णन किया है। वहीं Surdas ने प्रभु कृपा और गुरु कृपा का तो स्पष्ट वर्णन किया है, शेष का नहीं। छठा, Surdas और Tulasidas की भक्ति पद्धति संप्रदाय दीक्षा की दृष्टि से अलग-अलग है। Surdas पुष्टि मार्ग के दीक्षित भक्त थे, जिसका दार्शनिक सिद्धांत शुद्धाद्वैतवाद है। Tulasidas किसी संप्रदाय में दीक्षित नहीं हुए थे। उनका दार्शनिक सिद्धांत भी रामानुजाचार्य संपन्न विशिष्ट द्वैतवाद है।
सातवां, सूर और तुलसी की भक्ति पद्धति का एक स्पष्ट भेद है कि Tulasidas मर्यादावादी थे। उनके काव्य में श्रृंगार भाव की अभिव्यक्ति की भी एक मर्यादा है। उनकी भक्ति का मूल दास्य भावना है। Surdas का पथ मित्र है। उनकी भक्ति का मूल कृष्ण की लीला है, जिसके मूल में मधुर भावना, गोपियों की प्रेमासक्ति है। लौकिक जीवन में जो श्रृंगार है वही भक्ति में मधुर रस है। Surdas का पुष्ट मार्गीय प्रभाव उस प्रेम को अपने घेरे में बांधे हुए है। Surdas का गोपी प्रेम गौड़ीय संप्रदाय का, चैतन्य प्रभु के कृष्ण प्रेम का पवित्र बिंदु है। सूर की भक्ति का यह पक्ष तुलसी के काव्य में अप्राप्य है।